बीबीसी की एक जांच में अफ़ग़ान पुलिस फ़ोर्स में बड़े पैमाने पर यौन उत्पीड़न और शोषण के आरोपों का पता चला है। महीनों की रिसर्च के बाद बीबीसी ने कई महिलाओं से बात की। उन महिला पुलिसकर्मियों का कहना है कि उनके सीनियर या सहकर्मियों ने उनका रेप किया या उन्हें प्रताड़ित किया। मानवाधिकार समूहों का कहना है कि इनमें से ज़्यादातर अपराधों की शिकायत दर्ज नहीं होती। देखिए बीबीसी संवाददाता कावून खामूश की ये रिपोर्ट।
काबुल में इन बैगों की सावधानीपूर्वक जांच हो रही है ताकि शहर में विस्फोटकों के प्रवेश को रोका जा सके। ये बड़ी जिम्मेदारी इन महिला पुलिसकर्मियों के कंधों पर दी गई है। कुछ साल पहले इस काम को करने के लिए कोई महिला पुलिसकर्मी नहीं थी। आज भी अफ़गान पुलिस सेवा में केवल 4000 महिला पुलिसकर्मी ही कार्यरत हैं। सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियो साझा कर सरकार अन्य महिलाओं को भी प्रेरित करना चाहती है। लेकिन इसका एक दूसरा पक्ष भी है जो कुछ महिला पुलिसकर्मियों का दावा है कि सरकार लोगों से छिपाती है। चार साल पहले मोमीना ने ऐसा ही एक वीडियो देखकर पुलिस की नौकरी करने का फैसला लिया, लेकिन उनकी आप बीती सुनकर किसी और ही सच का पता चलता है। मोमीना ने बताया कि एक रात उनके बॉस ने उनके साथ जबरदस्ती की।
उन्होंने मेरे कपड़े फाड़ दिए, दरवाजा बंद था। मैं चीखी चिल्लाई, लेकिन कोई मदद के लिए नहीं आया। सब उनसे डरते थे क्योंकि वो पुलिस प्रमुख थे। उन्होंने मेरा बलात्कार किया और फिर मुझे बाहर फेंक दिया।
इसके छह महीने बाद तक वो इंसाफ के लिए लड़ती रही, लेकिन एक अदालत ने उनके बलात्कारी को निर्दोष करार दिया। पुलिस चीफ का कहना है कि ये इल्जाम बेबुनियाद हैं, जिसके बाद मोमीना ने खुद के शरीर को सार्वजनिक जगह पर आग लगाने का फैसला किया। आंसुओं में और पेट्रोल से लथपथ सिटी स्क्वायर में खड़ी ये मोमीना की पिछले साल मार्च की तस्वीर है। वो खुद को आग के हवाले करने ही वाली थी कि भीड़ ने उन्हें रोक लिया। मोमीना के केस में जज ने कहा कि वे अपराधी के खिलाफ ज्यादा सबूत नहीं पेश कर पाईं और उन्हें अपनी जान लेने के लिए उस आदमी ने नहीं कहा था। हमने कई अन्य महिला पुलिसकर्मियों से बात की जिनके साथ ड्यूटी पर शारीरिक शोषण हुआ है, लेकिन उन्होंने अपनी इज्जत और करियर बचाने के लिए कभी इसके खिलाफ शिकायत नहीं की। सरकार का भी मानना है कि ये एक गंभीर समस्या है।
हमें गंभीर फैसले लेने होंगे। अगर कोई इन महिलाओं का शोषण कर सकता है तो वो किसी और के साथ भी कर सकता है। इसलिए पुलिस में सुधार लाने की जरूरत है।
ज्यादातर आरोपी ताकतवर लोग हैं जिनकी ऊपर के लोगों तक पहुंच है और जो लोग पुलिस में शोषण के मामले दर्ज करते हैं उन पर संदिग्धों का बहुत दबाव होता है।
ما موارد را متاسف
दुर्भाग्य से साल 2019 से 2020 में हमारे पास ऐसे मामले भी आए जब शिकायतकर्ता का शेल्टर होम के रास्ते में पुलिस स्टेशन में बलात्कार किया गया।
مراکز حمایوی.
ये कह पाना मुश्किल होगा कि अब तक कितनी महिलाओं का पुलिस के द्वारा शोषण किया गया है, लेकिन पिछले कुछ महीनों में जिस तरह के सबूत मिल रहे हैं, इससे ये बात तो साफ है कि ऐसे अनगिनत मामले हैं। वहीं डाई कुंडी में मोमिना आज भी इंसाफ के लिए लड़ रही हैं। वो हमें अपने केस से जुड़े सभी दस्तावेज दिखा रही हैं। उनका कहना है कि कागज के इन टुकड़ों ने उन्हें केवल दुख के अलावा और कुछ नहीं दिया। कई दबाव और धमकियों के बावजूद ये महिलाएं अपना केस वापस नहीं लेना चाहती। उन्होंने हमसे कहा कि वे अपने हक के लिए लड़ती रहेंगी।